तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, फिलहाल यहाँ पर जो भी लोग पहुंचे थे इन सभी को वो फायर स्पिरिट ग्रेन फाइनली नजर आ चुका था। अब आगे और जिन्होंने भी martial Universe या the great ruler पढ़ना हो तो मेरे चैनल पर आपको पूरी एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि एटलीस्ट दस हज़ार पे तो हम पहुँच ही पाए। और फिलहाल अभी तक अपने को एविल क्लैन देखने को नहीं मिला है, उनको यहाँ पे सैक्रेड रेस कहा जाता है और इनका पहला नाम हमें दो सौ के आसपास सुनने को मिलेगा। तो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर की हाओ को दिखाया जाता है जिसके फिलहाल हार्ट बीट बढ़ चुकी थी क्योंकि कुछ भी हो जाए ऐसे ये स्पिरिट ग्रेन चाहिए था। की हाओ दोबारा से जाओ युआन की तरफ देखता है पर जाओ युआन इसे इग्नोर मार रहा था। अब की हाओ को गुस्सा आ रहा था, लगता है ये सच में मरना ही चाहता है। और फिलहाल यहाँ पे ब्लैक वेनम किंग ये बैटल के लिए तैयार हो चुका था। अब ब्लैक वेनम किंग भी जो जेनेसिस की यूज करता था, इसका भी ग्रेड फोर का डेविल मियाज्मा की था। और यहाँ पर वे कांगलांग ये भी अपना ऑरा को रिलीज करते, इनका भी सेम ग्रेड फोर का ही जेनेसिस की था। और ब्लैक वेनम किंग यहाँ पर वी कांगलांग के मजे ले रहा था कि बार बार तुम मुझसे सफर करते हो फिर भी तुम फाइट करने आ जाते हो, और इसके चेहरे पर एक स्माइल था। पर फिलहाल यहाँ पर वे कांगलांग की आंखों में एक किलिंग इंटेंट को देखा जा सकता था। अब जैसा कि बात हुआ था, वे Kanglang versus black venom king शुरू हो जाता है। सबसे पहले वे कांगलांग अपने गोल्डन की से अटैक करते हैं, पर बदले में ब्लैक वेनम किंग भी यहाँ पर अपने ब्लैक की से मानो टोर्नेडो बढ़ाता है और इनके अटैक को डिसॉल्व कर देता है। और वेनम किंग हंस रहा था कि आओ कांगलांग आओ, मेरे पॉइजन को तो चखो। ये अपने जेनेसिस की से दोबारा से अटैक करता है और कांगलांग भी पीछे नहीं हटते, ये सीधा हेड ऑन इसकी तरफ बढ़ रहे थे। बदले में ये भी अपना फिस्ट अटैक बढ़ा देते और सामने वाले का पाम अटैक टकराता है। पहले कैसा रहता था कि कांगलांग आगे नहीं आते थे क्योंकि हेड ऑन आने में हमेशा इनको घाटा था क्योंकि सामने वाले के पास पॉइजन था। पर वेनम किंग तब हैरान होता है जब दोनों के अटैक टकराते हैं, ये तो पीछे हट जाता है, कांगलांग भी पीछे हटते हैं, पर वो जो ब्लैक की था इसका जैसे ही कांगलांग को टच करने जाता है एक ग्रीन ऑरा प्रकट होती है और उस पॉइजन को ब्लॉक कर देती है। और इस बार वेनम किंग को घाटा हुआ था और कांगलांग हंस रहे थे ये तुम्हें क्या लगता है कि क्या मैं इस बार अनप्रिपेयर्ड आया हूँ। अब वो जो रून बनाया था Yaoyao ने, ये उसी का कमाल था। जाओ युआन भी यहाँ पर चैन के सांस लेते हैं कि अब हम जनरल पे भरोसा कर सकते हैं, वो बैटल को संभाल लेंगे। और इधर किलिंग भी कहता है कि फर्स्ट मास्टर की हाओ, फिलहाल वो बंदा वो कांगलांग को नहीं हरा पाएगा। अब की हाओ हंसता है कि लगता है मैं अपना गिफ्ट बाहर निकालना ही पड़ेगा। और जैसे ये बात बोलता है वैली में एक हलचल सी हो जाती है और फाइनली यहाँ पर एक क्रिएचर बाहर आता है। ये एक जायंट पाइथन के जैसा था, इससे हम ब्लैक पपेट पाइथन कह सकते हैं। और की हाओ ये इसे देखकर काफी खुश था। जाओ युआन को कुछ समझ में नहीं आता यार ये ऐसा कैसे हो सकता है। और की हाओ हंसता है कि जाओ युआन मैंने तुम्हें पहले ही समझाया था कि निकल जाओ यहाँ से। अब ये जो पपेट था इसका भी पावर लेवल शायद अल्फा स्टेज में ही था, तो जाओ युआन का टीम इसका कुछ कर नहीं सकता था। की हाओ फिलहाल इसे इसलिए कंट्रोल कर पा रहा था क्योंकि इसके पास एक बांसुरी थी जिसके धुन पर यह कुछ समय के लिए ही सही पर इस पपेट को कंट्रोल कर सकता था।
और फिलहाल ये पपेट अभी जाओ युवान कुछ सोच रहा था, तब तक इनके ग्रुप की तरफ बढ़ चुका था। कांगलंग चाह कर भी आगे आ नहीं सकते थे क्योंकि फिलहाल ये एक बैटल में फंसे हुए थे। फिलहाल लुओ टिएशान और बाकी लोग ये आगे तो बढ़ते हैं, पर शायद इस बीस्ट के सामने, इस पपेट के सामने ये भी कुछ नहीं थे। किंग किंग भी कहती है कि हाईनेस करना क्या है। जाओ युवान जानता था कि फिलहाल इसके बस के बाहर की चीज है और ये Yaoyao की तरफ देखता है, क्योंकि जब ये रुइंस में आ रहा था तो इसने Yaoyao से पूछा था कि जब हम मुसीबत में फंसेंगे तो आप हेल्प तो करोगे। Yaoyao ने हालांकि कुछ बोला नहीं था, पर यह जानता था। बैटल शुरू हो चुका था। हालांकि लुओ टिएशान वगैरह उस पपेट को रोकने की कोशिश कर रहे थे, पर शायद ये काफ़ी नहीं था। हालांकि ये लोग सात लोग थे, वो भी हेवन गेट के एक्सपर्ट्स, पर पाइथन न तो उसको दर्द होता था और उसकी बॉडी भी खतरनाक लेवल की स्ट्रांग थी। और दूर खड़ा किया वो लगातार हंसे जा रहा था। Yaoyao इस सीन को देखती है और फाइनली ये सोचती है कि कुछ करना ही पड़ेगा। और फिलहाल ये ये जो टुनटुन था इसे जाओ युवान की तरफ उछाल देती है। टुनटुन फिलहाल जाओ युवान को देखता है। Yaoyao का इशारा यही था कि यार ये फाइट करेगा, बहुत दिन से खा के सो रहा है बस। और Yaoyao इससे कहती भी है कि तुमने बहुत खा लिया है, कुछ करके तो दिखाओ। जाओ युवान जानता था कि ऐसे मोटिवेट ऐसे मोटिवेट नहीं होगा। या टुनटुन से कहता है कि जाओ उस बीस्ट को हरा दो, मैं तुम्हारे लिए दस piece of beast meat prepare करके रखूंगा। अब ये जैसे टुनटुन सुनता है, इसकी आंखों में मानो एक चमक सी आ गई हो और ये सीधा उस पाइथन की तरफ कूद जाता है। लोग देखकर हैरान थे कि यार ये लोग कर क्या रहे हैं, ये टुनटुन फाइट करेगा, खास करके यूवे किंग किंग वगैरह, क्योंकि टुनटुन दिखने में काफी क्यूट था और जाओ युवान ने बेसिकली टुनटुन को आगे फेंक दिया था, जैसा कि Yaoyao ने कहा था। अब इधर जो पाइथन पपेट था ये अपने पूंछ से जहाँ पे टुनटुन जाता है वहां पे अटैक करता है और टुनटुन इधर ये गुर्राता है। अब दोनों का कोलिजन होता है और धूल के कारण किसी को कुछ दिखता नहीं, पर जैसे ही माहौल शांत होता है लोग देखकर हैरान थे। टुनटुन ये काफी बड़ा हो चुका था और इसके उस अटैक से पाइथन काफी दूर जाके गिरता है और टुनटुन की बॉडी पर कुछ रेड स्केल्स देखे जा सकते थे। यूवे कहती है क्या ये सच में टुनटुन है, क्योंकि फिलहाल जो टुनटुन की हाइट थी वो दस फीट के आसपास होगी और एक डिवोरिंग ऑरा मानो उसकी बॉडी से लगातार निकल रही हो। किंग इस बात पे हैरान थी कि जो टुनटुन का स्ट्रेंथ था वो अल्फा ओरिजिन लेवल पे था। Yaoyao बताती है अभी भी टुनटुन बच्चा ही है, वो इवॉल्व नहीं हुआ है, मतलब जब इवॉल्व होगा तो क्या ही लेवल होगा इसका। उधर कियाओ को समझ में नहीं आता कि यार जाओ युवान के पास ये अल्फा ओरिजिन लेवल का जेनेसिस बीस्ट ये आया कहाँ से। अब ये सोचता है क्या ये रॉयल क्लैन का एक ट्रम्प कार्ड है जो कि इन्होंने अभी तक छिपा के रखा था। अब इधर पाइथन और टुनटुन का बैटल शुरू हो चुका था। टुनटुन अचानक से गायब होता था और अपने क्लॉथ से लगातार मानो से फाड़ने को देख रहा था और अपने पहले ही अटैक में ये अपने क्लॉ से पपेट पर अपने क्लॉ का एक छाप छोड़ देता है। नॉर्मल बंदा होता तो वो मारा जाता, क्योंकि इसकी बीस्ट की यानी पपेट की जो बॉडी है वो मेटालिक बॉडी है, इसलिए अभी तक ये जिंदा था, क्योंकि इसको पेन भी नहीं होता था। कि आओ समझ चुका था कि फिलहाल जो पपेट है वो डिसएडवांटेज में है और ये जानता था अगर ऐसा चलता रहा तो फायर स्पिरिट ग्रेन इसके हाथों से निकल जाएगा। और फिलहाल अपने ग्रुप के साथ जहां पर फायर स्पिरिट ग्रेन था वहां भी ये बढ़ जाता है। इधर यूवे वगैरह समझ चुके थे और ये भी उसे फॉलो करते। जाओ युवान यहाँ पर Yaoyao को छोड़ देता है कि आप फिलहाल आसपास पे नजर रखो।
अब इधर कियाओ के ग्रुप बढ़ रहे थे और इनके पैरेलल में जाओ का भी ग्रुप। अब किलिंग वगैरह फिलहाल ये जाओ युवान के ग्रुप को रोकने की कोशिश करते हैं। किलिंग के सामने लुओटी ईशान आ जाते हैं। अब बाकी जो कुछ लोग आते हैं इनमें से दो को किंग किंग संभाल लेती है और यूवे कहती है कि इन दो को मैं संभाल लूंगी, आप जाके फायर स्पिरिट ग्रेन को हासिल करो। जाओ युवान फिर भी सोचता है यार यूवे का भी पावर लेवल की नर्सिंग स्टेज के इनिशियल लेवल में है, ये दो को कैसे संभालेगी। पर यूवे स्माइल करती है और इसके एक हाथ में फ्लेम थंडर पावर और दूसरे हाथ में नीलफेम है की दोनों रिलीज होते हैं, यानी कि फायर एंड आइस की कॉम्बिनेशन थी ये। और किंग किंग कहती है बस आपको डिले करना है कि हाउ को, हम इनको डील करके आपके पास वापस आ जाएंगे, क्योंकि इनका मानना ये था कि जाओ युवान अभी जस्ट की इनिशियल लेवल पे पहुंचा है और अभी तक इसने कोई फाइटिंग मेथड सीखा नहीं है, और वही की हाउ जो है वो एडवांस नर्सिंग स्टेज पे पहले से है। इधर की हाउ फाइनली वो जो फायर स्पिरिट ग्रेन था उसके करीब पहुंचते जा रहा था और जाओ युवान भी इसे फॉलो करता। की हाउ हंसता है कि तुम सच में काफी ब्रेव हो जो मुझे अकेले फॉलो कर रहे हो, और इसके चेहरे पर एक सिनिस्टर स्माइल को देखा जा सकता था। जाओ युवान फिर से हंसता है कि तुम सच में पहले से अपने में खुद को इतना स्ट्रांग मान लेते हो कि तुम बैटल बिना लड़े जीत सकते हो, और ये फिर से इसे चिढ़ाता है कि रिटियान बोल करके। की हाउ को काफी गुस्सा आता है और जाओ युवान कहता है तुम्हारा जो छोटा भाई है ना की यू, वो भी सेम बात कहता था, पर अब वो कहने के लायक नहीं, लगता है तुम्हारा भी असर वही करना पड़ेगा। अब की हाउ यहाँ पर अपने जेनेसिस की जो कि ग्रेड फोर का प्राइमल मेटल की था उसे रिलीज करता है। इधर जाओ युवान भी अपनी की ड्वेलिंग पावर को एक्टिवेट कर चुका था और इसके ऑरा में एक ब्लड रेड की को देखा जा सकता था। लोग यही चर्चे करते कि प्रिंस जाओ युवान इन्होंने अभी तक कोई की कल्टीवेशन मेथड शायद सीखा नहीं है, तो ये कैसे फाइट करेंगे, मानो एक टाइगर एक बछड़े से फाइट कर रहा हो। और लोग यही कहते हैं कि जाओ युवान भी यहाँ पे मरेगा और जाओ एम्पायर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। लोगों के यहाँ चर्चे चल रहे थे और वही की हाउ ये थोड़ा सा चौंक जाता है जाओ युवान के जेनेसिस की को देख करके कि अच्छा तो तुम की नर्सिंग स्टेज पे पहुंच चुके हो। और ये कहता है क्या तुमने कोई की कल्टीवेशन मेथड सीख लिया है। जाओ युवान हंस के कहता है जब तुम ट्राई करोगे तो पता चल ही जाएगा। और की हाउ इस समय ये आगे बढ़ता है और जाओ युवान ये मूव नहीं करता है। की हाउ को थोड़ा शक होता है पर फिर भी क्योंकि इसका पावर लेवल ज्यादा था तो ये आगे बढ़ जाता है और ये तुरंत ही एक पंच अटैक जाओ युवान की तरफ बढ़ा देता है और बदले में जाओ युवान भी अपने पांचों उंगलियों को कर्ल करता है और एक पंच अटैक इसकी तरफ बढ़ा देता है। दोनों के फिस्ट एक दूसरे से टकराते हैं और शॉक वेव चारों तरफ फैलने लगा था। आसपास के जो जमीन थे यानी मिट्टियां वगैरह वो हवा में उड़ने लगती है और इस अटैक के कारण जाओ युवान थोड़ा पीछे फेंक दिया जाता है। हालांकि अपनी बॉडी को यह स्टेबलाइज कर लेता है और ये कहता है कि एडवांस की नर्सिंग स्टेज और वो भी ग्रेड फोर का की थोड़ा मुश्किल तो है। अब इस दौरान जाओ युवान की हाउ की तरफ देखता है, वो भी दस बारह कदम पीछे तो खिसक ही गया था। लोग इस बात पे हैरान थे कि की हाउ दोबारा से अटैक क्यों नहीं किया और लोगों को लगता है शायद वो भी इंजर्ड होगा। फिलहाल ये लोग डिस्कस कर रहे थे और यहाँ पर की हाउ की बॉडी को दिखाया जाता है जो कि हल्का सा कांप जाती है और ये तुरंत ही खून की उल्टी करता है और जब इसका ब्लड जमीन पे गिरता है तो वो उसमें भी एक कोरोजन पावर था। की हाउ को कुछ समझ में नहीं आता कि ये चल क्या रहा है। फिर फाइनली ये रियलाइज करता है कि ये तो जेनेसिस की का पॉइजन है।
जाओ युआन ने जब इससे फाइट किया था तो हल्का से ये पावर इसके बॉडी में भेज दिया था और ये कोई और पॉइजन नहीं बल्कि ड्रैगन रिजेंटमेंट पॉइजन था। जाओ युआन हंसता है कि तुम्हें हेड ऑन फाइट में तो मजा आता है ना, मजा आया कि नहीं? कि और फिलहाल एक गहरी सांस लेता है और फिलहाल ये अपना स्पीयर निकाल लेता है कि हेड ऑन फाइट तो मैं नहीं कर सकता। अब जाओ युआन भी यहाँ पर अपने हेवनली युआन ब्रश को यूज करता है और ये भी एक बड़े से स्पीयर के समान में बदल जाता है। और फिलहाल दोनों अब अपने वेपन से एक दूसरे से फाइट करना शुरू कर देते हैं और एक मिनट के अंदर भी ये 10 से 12 बार फाइट कर चुके थे। और फिलहाल इस बैटल में की हाओ को अपर हैंड देख रहा था। जाओ युआन भी अब फील करते हैं क्योंकि लगातार इसे की हाओ अब सप्रेस कर दे रहा था कि यार बैटल ये सच में काफी मुश्किल है और अब तो की हाओ इसे फिजिकल कॉन्टैक्ट बिल्कुल भी कर ही नहीं रहा था। जाओ युआन सोचता है अगर मैं एंसेस्ट्रल ड्रैगन स्क्रिप्चर का ओमनी पाइथन की मास्टर कर पाया होता तो शायद ये मेरे सामने नहीं टिक पाता, पर फिलहाल अभी सोच के कोई मतलब था नहीं। कि आओ हालांकि इसकी तारीफ करता है कि बिना किसी मेथड के, कल्टीवेशन मेथड के तुम इतना टिक गए, सच में बड़ी बात है। और जाओ युआन जानता था इसे जल्दी से कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा और की आओ दूसरी तरफ सोच रहा था इसे जल्दी से मारना पड़ेगा। फिलहाल ये अपने स्पीयर में गोल्डन लाइट को कंडेंस करता है और जाओ युआन की तरफ बढ़ा देता है। लोग जो इस अटैक को देखते हैं वो एक सुर में चिल्लाते हैं कि शायद फिलहाल प्रिंस जो है वो खतरे में है। और जाओ युआन भी इस अटैक के बदले में गोल्डन एप वाला जो मूव था उसे यूज करते हैं और इनके स्किन पर एक कॉम्प्लिकेटेड रूल बन जाता है और एक भयंकर लेवल का पावर फिलहाल ये यूज करते हैं और अपने हेवनली युआन ब्रश में इसे भर करके आते हुए उस अटैक की तरफ बढ़ा देते हैं। फिर से एक बार इनका युआन ब्रश और सामने वाला का स्पीयर अटैक एक दूसरे से टकराता है और दोनों इस बार थोड़ा पीछे फेंक दिए जाते हैं। लोग हैरान थे और की हाओ भी कि ऐसा कैसे हो सकता है। अब क्योंकि जो जाओ युआन ने वो अटैक यूज किया था गोल्डन एप वाला, वो ग्रेड टू का जेनेसिस रून था, इसलिए फिलहाल ये की हाओ को मैच कर पा रहा था। और इनका बैटल समय के साथ काफी रूथलेस हो चुका था। लोगों को लगा नहीं था कि की नर्सिंग स्टेज का बैटल इतना भी खतरनाक हो सकता है। और लोग कहते हैं यार ये प्रिंस जाओ ये सच में काफी कैपेबल है, पर लोगों का अभी भी मानना था कि की हाओ के जीतने के चांसेस थोड़े ज्यादा है। फिलहाल बैटल के दौरान की हाओ भी अब थोड़ा इंजर्ड हो चुका था और साथ में जाओ युआन, पर की हाओ फिलहाल अनब्रेकेबल मेटल यूज कर रहा था। ये जो टेक्निक था मिड ग्रेड का ब्लैक जेनेसिस टेक्निक था, अनब्रेकेबल मेटल, एक डिफेंसिव तरह का अटैक, और शायद अभी तक इसका डिफेंस को कोई तोड़ नहीं पाया था। फिलहाल जाओ युआन इसके इस वाले अटैक से बचने के लिए ड्रैगन स्टेप्स को यूज करता है और थोड़ा पीछे हटता है। जाओ युआन हालांकि ट्राई करते हैं पर जब भी ये इससे टकराते थे एक पेन फील कर सकते थे। वो डिफेंस जो था सच में काफी स्ट्रांग था। कि आओ फिर से मजे लेता है, लेकिन मानना पड़ेगा तुम्हें, तुमने मुझे काफी सरप्राइज किया है। और फिलहाल इन दोनों की थोड़ी नोकझोंक भी चलती थी। इस दौरान की हाओ ये मिड ग्रेड का एक और जेनेसिस टेक्निक यूज करता है।
हेवनली गोल्ड स्प्लिटिंग स्पीयर और एक किलिंग इंटेंट के साथ अपने भाले को लिए हुए जाओ युआन की तरफ इसे ये बढ़ा देता है। शायद ये की हाओ का मे बी स्ट्रॉन्गेस्ट मूव था। लोगों को इस बार लगता है कि प्रिंस जाओ युआन इस बार ये मारे जाएंगे। इधर जाओ युआन इसका भी चेहरा थोड़ा सीरियस हो जाता है। ये गहरी सांस लेता है और जेनेसिस की को फुल पावर पे एकदम रिलीज कर देता है और अपने हेवनली युआन ब्रश पर इसे फोकस करता है। अब इसके युआन ब्रश के एकदम टिप पर यह पावर इकट्ठा होने लगा था। उधर की हाओ चिल्लाता है डैड। फिलहाल युआन इसका एक टेक्निक यूज करते हैं, एम्परर एक्सट्रीम सील। ये भी एक ब्लैक लेवल का ही जेनेसिस टेक्निक था। अब दोनों के अटैक एक दूसरे से टकराते और इवन नीचे की जो जमीन थी उसमें भी क्रैक्स आने लगे थे। और इस कोलिजन के कारण इस बार जाओ युआन और की हाओ दोनों उड़ते हुए काफी पीछे जाकर गिरते हैं। जाओ युआन की भी बॉडी से अब खून आ रहा था, सेम हाल की हाओ का भी था। और क्योंकि इसके पास वो जो डिफेंसिव पावर था अनब्रेकेबल मेटल का, उसके वजह से इसे ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ा था। की हाओ खड़ा होता है और जाओ युआन इनका जो हालत था पहले से काफी खराब था और ये कहता है जाओ युआन शायद इस बार तुम काफी सीरियसली इंजर्ड हो। की हाओ फिलहाल अब जाओ युआन की तरफ पड़ रहा था और जाओ युआन ये अभी भी एकदम शांति से खड़े थे। और की हाओ कहता है मुझे लगा था कि तुम मरते समय थोड़े डरोगे पर तुम सच में काफी शांत हो। पर जाओ युआन के चेहरे पर एक फेंट स्माइल था और जाओ युआन कहते हैं तुम्हें अभी भी नहीं पता है कि कौन जीता कौन हारा। की हाओ हंस के कहता है कि ब्लफ करना बंद करो। अभी अपने स्पीयर को निकालता है और जाओ युआन के एकदम हार्ट को एम करके अटैक करने ही वाला था और जाओ युआन एकदम मूड में नहीं थे कि इसे ब्लॉक करेंगे, पर जैसे ही इसका अटैक जाओ युआन के हार्ट के करीब पहुंचता है ये रुक जाता है और मानो की हाओ ये अपनी बॉडी से अपना कंट्रोल खो चुका हो। और की हाओ चिल्लाता है कि तुमने ये क्या किया। जाओ युआन हंस रहे थे कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारे अनब्रेकेबल मेटल के सामने मैं बस ऐसे ही अटैक कर रहा था। और ये अपने युवान ब्रश की तरफ इशारा करते युवान ब्रश पर इसका जो सेकेंड रून था वो फिलहाल चमक रहा था और उसका जो पावर था उसे कहते हैं इरोड। और जाओ युआन खुद काफी प्रभावित था हेवनली युवान ब्रश की इस पावर से, क्योंकि इसने सेकेंड रून जो था कुछ समय पहले ही एक्टिवेट किया था। जाओ युआन फिर से अपने युवान ब्रश पर पावर को फोकस करते हैं और वो जो अनब्रेकेबल मेटल था उसका डिफेंस अब गायब हो जाता है, क्योंकि इरोड पावर था ही ऐसा कि वो किसी भी चीज को इरोड कर सकता था, यानी एक तरह से गला सकता था। हालांकि की हाओ इस समय तक अपनी बॉडी का कंट्रोल हासिल कर लेता है, पर इसके पास मौका नहीं था। युवान ब्रश की खासियत भी यही थी कि जब भी जाओ युआन अटैक करता था इसका एक बाल समझ लो कि आओ की बॉडी में एंटर करता था और इसके जेनेसिस की को भी ये थोड़ा सप्रेस करने लगता था। और फिलहाल इसके ब्रश को उतनी पावर की जरूरत भी नहीं पड़ती थी। और जाओ युआन भी सोचता है जब सातों रून्स एक्टिवेट हो जाएंगे यानी बाकी सात, तो क्या ही पावर होगा इसका। की आओ का चेहरा अब ये पीला पड़ चुका था कि वो इतना डर चुका था, इसे मालूम था ये यहाँ से भागने को देखता है, पर अब तक जाओ युआन ने अपना जो युवान ब्रश था इसके आर पार निकाल दिया था। और ये कहता है इससे कि अगले जन्म में बैटल जब करना तो पहले ही खुश मत हो जाना। कि हाओ फाइनली मर चुका था और ये चर्चा चारों तरफ फैल चुका था। और यही चर्चा था कि यार जाओ युआन उसके पास तो की कल्टीवेशन मेथड भी नहीं था, फिर भी वो की हाओ को हरा दिया। सच में ये बंदा मॉन्स्टर है।
वे किंग किंग हो या सू यूए, सू यूए तो चलो थोड़ा भरोसा कर सकती थी, पर किंग किंग को तो समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि अगर ये भी कियाओ से फाइट करे तो इसके भी जीतने के चांसेस शायद फिफ्टी परसेंट या उससे भी कम होंगे। फिलहाल जाओ युवान वो फायर स्पिरिट ग्रेन की तरफ बढ़ता है और फाइनली इसे ऑब्टेन भी कर लेता है। अब फिलहाल यहाँ पर किंग किंग और यूवे आ चुकी थी और किंग किंग कहती कि मैंने भी ये कभी खाया नहीं है, मैं भी इसे टेस्ट करना चाहूंगी। यूवे भी देख रही थी पर कुछ बोलती नहीं है। जाओ युवान कहता है टेंशन मतलब तुम्हें भी मिलेगा। सू यूवे अब ये फिलहाल ब्लश करने लगती, अरे मैं ऐसा नहीं सोच रही थी। बाकी भी जो क्लैन वाले थे यहाँ पे आ चुके थे, पर इन्हें मालूम था कि शायद ये हरा ना पाए, पर कुछ ऐसे भी थे जो कि यहाँ पर अपना जेनेसिस की रिलीज करने लगे थे। और इसे देखते ही Yaoyao यहाँ पर एक स्क्रॉल बनाने लगते और एक जेनेसिस रून्स ये पूरे एरिया को घेरने लगता है। और ये जो जेनेसिस रून्स था ग्रेड फोर का था, जो इसने शायद पहले से प्रिपेयर करके रखा था। अब इस पावर को देखकर ये लोग समझ चुके थे, क्योंकि स्पेस में एक ब्लैक क्लाउड प्रकट होता है जो कि दिखने में काफी विगोरस था। इवन शायद इसके सामने हेवनली गेट के एक्सपर्ट्स पलक झपकते मारे जा सकते थे। फिलहाल ये लोग भी शांत हो चुके थे और जाओ युवान वगैरह टुनटुन के बैटल फील्ड की तरह पड़ते हैं। अब जब ये देखते हैं तो ये जो पपेट था पहले, इसका आधा बॉडी तो टुनटुन ने फाड़ दिया था। ये जिंदा इसलिए था क्योंकि ये मेटल बॉडी था, इंसान होता तो मर चुका होता। और टुनटुन फिलहाल मानो इसके साथ खेल रहा हो। यूए भी कहती है यार ये टुनटुन ये सच में काफी फ्राइटनिंग है। और जाओ युवान सोचता है कि यार मुझे इसे खाना तो अब देना ही पड़ेगा, ये बंदा ये काफी काम का है। टुनटुन फिलहाल अब खेलते खेलते बोर हो गया था और फाइनली ये एक खतरनाक लेवल का अटैक मारता है और इस पाइथन को फाड़ देता है। अब इसके अंदर जो पाइथन के अंदर बीस्ट स्पिरिट था ये उसे डिवोर करने जाता है। तभी जाओ युवान चिल्लाता है नहीं, थोड़ा अपने मुंह को लगाम दो। हालांकि टुनटुन को ये पसंद नहीं आता है, पर फिलहाल ये रुक जाता है और जाओ युवान उस बीस्ट स्पिरिट को ले लेता है, क्योंकि ये फोर्थ ग्रेड का बीस्ट स्पिरिट था जो कि इसे चाहिए भी था अगर इसे एंसेस्ट्रल ड्रैगन स्क्रिप्चर को प्रैक्टिस करना है। जाओ युवान समझ चुका था कि इसे बदले में कुछ देना पड़ेगा और इसे वादा करता है कि मैं तुम्हें सौ प्लेट दूंगा बीस्ट मीट के। फाइनली टुनटुन शांत हो जाता है कि चलो ठीक है। इधर कीलिंग वगैरह अपनी टीम को लेकर निकल जाते हैं। इनको मालूम था बैटल करके अब फिलहाल कोई फायदा है नहीं। अब फिलहाल जाओ युवान की नजर एक कांगलांग वाले बैटल पे जाती है और ये सोच रहा था ये सही मौका है इस वेनम किंग को खत्म करने का, और ये टुनटुन को इशारा करता है कि जाओ इससे भी निपटा दो। टुनटुन भी फिलहाल ब्लैक वेनम किंग की तरह पड़ता है और इसे ये एक मीट की तरह देख रहा था कि इसे मैं निगल जाऊंगा। भाई चैट में लिख देना टुनटुन ओपी, क्योंकि ये बीस्ट सच में काफी खतरनाक है, साथ में लालची भी बहुत है ये। टुनटुन यहाँ पर अपने क्लॉ अटैक को यूज करता है और वेनम किंग की तरफ बढ़ जाता है। वेनम किंग जब इसे देखता है तो ये अपने पॉइजन पावर से इस पर अटैक कर देता है, पर टुनटुन को कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये इसके पॉइजन को भी निगल जाता है। वेनम किंग हैरान था, इसे लगता है कि ये टुनटुन मारा जाएगा, पर हैरानी की बात यह थी कि टुनटुन को कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। हालांकि इसे गुस्सा आता है कि यार ये पॉइजन इसका टेस्ट काफी बुरा था और ये काफी गुस्से में फिलहाल वेनम किंग पर अटैक कर देता है। ब्लैक वेनम किंग समझ चुका था और ये जाओ युवान से कहता है कि मैं अपनी हार मानता हूँ, मेरा जो फैक्शन है ये ब्लैक वाटर रीजन में ही रहेगा और मैं कभी भी आगे जाओ युवान यानी जाओ एम्पायर की तरफ अटैक नहीं करूंगा। पर जाओ युवान जानता था कि वेनम किंग इस पे भरोसा करके सही नहीं है और ये फिलहाल अभी भी कांगलंग और टुनटुन को रोकता नहीं है। वेनम किंग कहता है कि मैं आपके लिए काम करूंगा, मेरी बात मान जाइए। अब जाओ युवान भी सोचता है यार ये बंदा काम का तो है क्योंकि ये अल्फा ओरिजिन लेवल का एक्सपर्ट है, इससे हमारे जो क्लैन का पावर है वो बढ़ सकता है। पर तभी किंग किंग कहती है ये बंदा काफी दूर थे, इससे हमें सावधान रहना पड़ेगा, ये कभी भी बिट्रे कर सकता है। जाओ युवान को भी ये चीज मालूम था और ये Yaoyao की तरफ देखता और Yaoyao कहती है इसका एक तरीका है। और जाओ युवान फिलहाल वेनम किंग से कहता है कि तुम्हें अपना पूरा रेजिस्टेंस छोड़ना पड़ेगा। पर ब्लैक वेनम किंग ये चीज इसको मंजूर नहीं था। अब टुनटुन और कांगलंग और भी ज्यादा फियर्स हो जाते हैं और फाइनली ये समझ जाता है, ये फिर से कहता है योर हाइनेस आई सबमिट, और ये अपने जेनेसिस की को अब सप्रेस कर लेता है। और इस मौके का फायदा उठाकर कांगलंग इस पर एक पाम अटैक दे मारते हैं। ब्लैक वेनम किंग अब ये खून की उल्टी करने लगा था और जाओ युवान के एकदम पैर के पास आके गिरता है। वेनम किंग फिर से चिल्लाता है योर हाइनेस आई सबमिट। हालांकि इसकी हालत काफी खराब थी। इधर टुनटुन ये अपने पहले वाले फॉर्म में आ जाता है और Yaoyao की गोद में आकर बैठ जाता है। अब फिलहाल जाओ इससे कहता है कि अपने जेनेसिस की को सप्रेस रखो और अगर तुमने गलती से भी कोई टेक्निक यूज किया तो तुम यहाँ पे मारे जाओगे। जाओ युवान फिलहाल Yaoyao की तरफ देखता है और ये एक कॉम्प्लेक्स जेनेसिस रून्स इसके बॉडी पे बना देती है। अब ये जो पावर था ये वेनम किंग के बॉडी में मर्ज हो जाता है। फिलहाल इसका कलर ग्रीन था और Yaoyao बताती है वेनम किंग को कि ये जो स्पिरिट लॉकिंग टेक्निक है, अगर तुमने गलती से भी कुछ किया तो तुम्हारा स्पिरिट लॉक है और इसे डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। और इसका जो इग्नाइटिंग बटन था ये फिलहाल जाओ युवान को दे देती है। वेनम किंग ये फील कर सकता था कि इसका स्पिरिट सच में लॉक है। जाओ युवान इधर काफी खुश था और फिलहाल क्योंकि अब वेनम किंग ये इनके टीम में आ चुका था और वेनम किंग को भी मालूम था कि मरने से अच्छा है कि कम से कम जिंदा तो रहूंगा और अगर अच्छा काम किया तो आगे बढ़ ही जाऊंगा। बैटल फाइनली समाप्त हो चुका था। कांगलांग हो या बाकी लोग, ये फिलहाल जाओ युवान की तारीफ करते हैं और साथ में Yaoyao जो कि बैटल को अकेले बदल सकती थी। और जाओ युवान भी कांगलांग की तारीफ करते हैं कि बिना आपके ये पॉसिबल नहीं था। पर कांगलांग समझाते कि की क्लैन वाले ये लोग चुप नहीं बैठने वाले हैं क्योंकि की आओ को आपने मार दिया है। जाओ युवान भी कहता है अब उनका भी वैसे भी समय आ चुका है। और जाओ युवान इनसे कहता है उम्मीद है कि जब हम की मैनर पे अटैक करेंगे तो आप हमारे साथ में होंगे। जनरल भी हाँ में सर हिलाते हैं। अब जाओ युवान कहते हैं कि फायर स्पिरिट ग्रेन तो मिल ही चुका है, यहाँ से निकलते हैं। पर तभी Yaoyao जो वैली का बॉटम वाला हिस्सा था उसकी तरफ देखती है और कहती है क्या तुम्हें सभी ट्रेजर्स मिल चुके हैं? जाओ युवान कहता है हाँ यार फायर स्पिरिट ग्रेन ये तो मेरे पास ही है। पर Yaoyao कहती है कि ये जो बैटल पपेट सेक्ट था ये पहले काफ़ी स्ट्रॉन्ग थे, तो इनके रुइंस में हमें कुछ और मिल सकता है। रुइंस मतलब जो टूटे फूटे जगह रहते हैं, महल वाला हिस्सा। और फिलहाल ये लोग बॉटम ऑफ द वैली की तरफ बढ़ते हैं। शुरुआत में जाओ युवान को यहाँ पे कुछ नहीं मिलता है, बस दीवारें वो जो गिरी पड़ी थी वही देखने को मिलती और इसे समझ में नहीं आ रहा था, पर Yaoyao की वजह से ये आगे बढ़ते रहता है।
फिलहाल Yaoyao ये अपनी आंखों को बंद करती है और यहाँ पर कुछ फील करती है और एक जगह पे बताती है कि यहाँ पर गड्ढा खोदते रहो। और फाइनली जब ये गड्ढा खोद रहे थे तो एक आवाज मानो नीचे में कुछ मेटल हो उससे टकराता है और ये बंदा उस फोर्स के कारण काफी पीछे जाकर गिरता है। xaioyan समझ जाता है कि नीचे में जेनेसिस रून्स का बाउंड्री है और फिलहाल इस गड्ढे के थ्रू ये नीचे एंटर करते हैं। पर इस बैरियर को ये क्रॉस कैसे करेंगे, फिलहाल ये यही सोच रहे थे क्योंकि फोर्सफुली जाना मतलब खुद को मारना है। पर Yaoyao को होते हुए कुछ भी इम्पॉसिबल था नहीं। स्टोरी को यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।